देखिए दोस्तों, ये एक सोनी का थर्टी टू इंच का एलईडी है। इसका मॉडल नंबर देखिए K L B thirty two R four double two B. ये जो एलईडी है उसमें पैनल ख़राब हो गया, इसमें ये वाला पैनल लगा हुआ था, देख लीजिए अच्छी तरह। और पैनल का नंबर भी देख लीजिए, एल एस वाई तीन सौ बीस ए एन जीरो टू। ये जो पैनल है कोई टेक्नीशियन के पास आया है, वो गाइड लाइन कटिंग करने के बाद जॉइंट करने के टाइम दोनों साइड देखिए कोई जॉइंट डिस्टर्बेंस हो गया, इस वजह से पैनल पूरा जल गया। ठीक है, इस पैनल को चेंज करना पड़ेगा। ये ओरिजिनल पैनल हमारे पास नहीं थे, ये जो मॉडल है पैनल हमारे पास नहीं थे। हम क्या किया है, उसमें नया पैनल लगाया, एम आई वाला जो पैनल है देखिए ये वाला पैनल हम लगाया। इसका पैनल का नंबर देख लीजिए अच्छी तरह, ये पैनल में यूज किया, ये एम आई में लगता है, टी सी एल में लगता है। ठीक है, ये वाला पैनल में लगाया, लेकिन उसमें जो पैनल था ये वाला एल्ब्रेस लगा था दोनों साइड, देखिए दोनों साइड ये वाला लगा था, लेकिन इसमें अलग टाइप का है, इसमें अलग टाइप का एल्ब्रेस लगेगा। ये एल्ब्रेस मेरे पास नहीं है, मैं खुद बनाया है। देखिए ये जो एल्ब्रेस है, एक साइड ये पैनल का साइड लगेगा और ये वाला लगेगा। डाटा शीट हिसाब से मैं बनाया, देख लीजिए अच्छी तरह। ये जो एल्ब्रेस है मैं इसको सोल्डिंग करके बनाया दोनों में, ठीक है, देख लीजिए डाटा शीट हिसाब से मैं इसको सोल्डिंग करके बनाया है। दूसरा इसमें ये वाला साइड में देखिए राइट साइड सप्लाई है यहाँ पर, उसमें दूसरा वाला पैनल में लेफ्ट साइड का सप्लाई था। इसी हिसाब से मैं इसको बनाया। इसमें ये प्रोटेक्शन का किट है दोस्तों, तो पैनल लगाएंगे, पैनल आईडी यूज नहीं करेंगे, वो 5 टाइम ब्लिंकिंग में चला जाएगा। लेकिन सोनी में बी ओ ई वाला पैनल लगाएंगे तो इसका दूसरा पैनल लगाएंगे तो मिरर ऑप्शन आ जाएगा। सोनी में मिरर ऑप्शन सर्विस मोड में नहीं होता है, पिक्चर उल्टा हो जाता है। इसलिए ये वाला जो पैनल है इसमें मिरर ऑप्शन नहीं आएगा, नोट कर लीजिए। ये वाला पैनल लगाएंगे तो इसमें मिरर ऑप्शन नहीं आएगा। और एल जी वाला पैनल लगाएंगे तो टिकन वाला उसमें सॉफ्टवेयर करना पड़ेगा, पैनल आईडी जो इप्रम लगा हुआ है इसको सॉफ्टवेयर करना पड़ता है। लेकिन ये वाला पैनल में आपको मिरर ऑप्शन नहीं आएगा, यूज करेंगे। और उसमें जो एलबीएस लगाया, पैनल आईडी अभी यूज नहीं किया है, पैनल आईडी नहीं लगाने से 5 टाइम लिंकिंग चला जाएगा। लेकिन पैनल आईडी किस तरह बना हुआ रहता है मैं इसको डायग्राम थ्रू आपको समझाऊंगा। पहले ये जो मैंने एलबीएस बनाया इसको पहले मैं लगा के देखता हूँ लाइट आ रहा है कि कोई मैपिंग वगैरह कुछ आ रहा है कि नहीं। सही से बना होगा तो कुछ नहीं आएगा। ठीक है, लाइन में लीजिए मेरे साथ, मैं इसको लगा के पहले ऑन करके दिखाऊंगा।
अभी देखिए सेट को करंट देंगे, देखेंगे, ठीक है। लाइन में लीजिए, यहाँ पर देखिए मैं सेट को करंट देता हूँ और इसको ऑन करता हूँ। इंडिकेटर आ गया दोस्तों, देखिए। तो इसमें देखिए जो एलबीएस लगाया सही से लगा हुआ है कि नहीं, और मिरर आ रहा है कि नहीं। मिरर तो नहीं आएगा इसमें, देखिए पर मैं उल्टा धर रहा हूँ, सुनील लगा सही से आ गया। इसमें देखिए ये काउंटिंग कीजिए, 5 टाइम में चला जाएगा ये, क्योंकि पैनल आईडी यूज नहीं किया है। काउंटिंग कीजिए, 1 2 3 4 5। पैनल आईडी यूज नहीं करने से एक बार शून्य आएगा, उसके बाद 5 टाइम ब्लिंकिंग में चला जाएगा, ठीक है। इसमें देखिए अभी तक 5 टाइम में जा रहा है, ठीक है। इसको हम पैनल आईडी किस तरह बनाते हैं मैं आपको बना के देखूंगा, ठीक है, डायग्राम थ्रू बताऊंगा, लाइन में लीजिए। देखिए ये स्केलर पीसीबी को अच्छी तरह देखिए, ये देखिए दो इप्रम लगा हुआ है छोटा छोटा, ये एक इप्रम है, ये एक इप्रम है। अच्छी तरह देखिए दोनों इप्रम लगा हुआ है, ठीक है। ये एक इप्रम है और ये एक इप्रम है, दोनों इप्रम है। इसका अंदर एक इप्रम है पैनल आईडी और एक इप्रम है ये पैनल के लिए है, मतलब उसका जो प्रोसेसर के लिए यूज होता है। हम किस तरह जानेंगे कि कौन सा इप्रम पैनल आईडी के लिए है और कौन सा प्रोसेसर के लिए, ठीक है। लाइन में लीजिए, मैं डायग्राम तो आपको समझाऊंगा, ठीक है। ये देखिए इप्रम का 8 पिन होता है, ये pin number 1 2 3 4 5 6 7 8, ठीक है। आप दोनों इप्रम लगा हुआ है इस कलर में, किस तरह पहचानेंगे कौन सा इप्रम पैनल आईडी के लिए। यहाँ पर जो एलबीडीएस सॉकेट है मदरबोर्ड में, यहाँ पर जो एलबीडीएस सॉकेट है पैनल में, यहाँ से मदरबोर्ड को जा रहा है। ये जो एलबीडीएस सॉकेट का साथ देखेंगे जो इप्रम का कंटिन्यूटी आएगा, जो S C L S D A, ये हो गया आपका एस डी ए, ये हो गया आपका एस सी एल, ठीक है। जो दो पॉइंट आपका, जो दो पॉइंट आपका एलबीडीएस सॉकेट का साथ कनेक्शन रहेगा, एलबीडीएस सॉकेट थ्रू मदरबोर्ड को जाएगा, वही इप्रम होगा पैनल आईडी। और जो दूसरा इप्रम है जो आपका टिकन प्रोसेसर आईसी लगा हुआ है, उसका साथ continuity S C L S D है, उसका साथ कंटिन्यूटी आएगा।
दोनों इप्रम में आपको पहचान के लिए पैनल आईडी कौन है, एक टिक, एक इप्रम आपका टिकन प्रोसेसर का साथ कंटिन्यूटी आएगा S C L S D A, और एक आपका एल बी सॉकेट का साथ कंटिन्यूटी आएगा जो मदरबोर्ड को जा रहा है। जो एल बी सॉकेट का साथ कंटिन्यूटी आएगा वो हो जाएगा आपका पैनल आईडी। आप पैनल आईडी को ओपन कर देंगे, मान लीजिए पैनल आईडी का सॉकेट नहीं है, पैनल को पैनल आईडी का जो इप्रम है इसको ओपन कर दीजिए। एक दो तीन चार, वन टू थ्री फोर, चार पिन को एक साथ में ग्राउंड कर दीजिए, एक जगह में सोल्डिंग कर दीजिए, ठीक है। वन टू थ्री फोर, चार पिन को एक साथ में ग्राउंड कर दीजिए। और ये हो गया आपका फाइव नंबर पिन, ये हो गया सिक्स नंबर पिन, ये हो गया सेवन नंबर पिन, ये हो गया eight number pin. Five number pin H D है और six number pin S C L है। ये दोनों को आपका एल बी साथ जो जो पिन कंटिन्यूटी आ रहा है वो डायरेक्ट लेके सोल्डिंग कर देंगे नया पैनल में छोड़ लगाने के बाद। वो ऊपर को करने के बाद फाइव नंबर पिन को एच डी जहाँ पर कंटिन्यूटी आ रहा था उसी पर कनेक्शन कर दीजिए, और सिक्स नंबर पिन को जहाँ पर कंटिन्यूटी आ रहा था इस पर कनेक्शन कर दीजिए एल बी सॉकेट पर। वो एल बी सॉकेट थ्रू होके आपको मदरबोर्ड में जा रहा है ना, वो उसी का साथ कंटिन्यूटी चेक कर देंगे मदरबोर्ड में कौन सा पॉइंट में कंटिन्यूटी आ रहा है। और पिन नंबर एट को थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट दे दीजिए, जहाँ पर थ्री पॉइंट थ्री है ओपन करके दे दीजिए। आपका 5 टाइम ब्लिंकिंग हट जाएगा नया पैनल इंस्टॉलेशन करने के बाद। एक बार बता देता हूँ और लाइन में लीजिए, ये जो फाइव नंबर और सिक्स नंबर पिन है, आप जो पुराना वाला स्कलर से कंटिन्यू देखे थे, जो एल बी सॉकेट पर कंटिन्यूटी आ रहा है वो कंटिन्यूटी आपका मदरबोर्ड में जाएगा। मार्किंग कर दीजिए कंटिन्यू करके मदरबोर्ड में कौन सा पिन एस सी एल है, कौन सा पिन एच डी है। Five number pin H D है और six number pin H D S C L है। S C L H D को डायरेक्ट वायर दो जंपर वायर थ्रू लेके मदरबोर्ड में जहाँ एल बी सॉकेट लगा हुआ है इसमें सोल्डिंग कर दीजिए और पिन नंबर एट को थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट जहाँ पर है दे दीजिए और वन टू थ्री फोर चार पिन को एक साथ में ग्राउंड कर दीजिए, आपका फाइव टाइम हट जाएगा। ठीक है, अभी इसी, इसी हिसाब से इसका इप्रम मैं ओपन करूँगा, इसमें लगाऊंगा और फाइव टाइम हटाऊंगा। ठीक है, पैनल आईडी लगाने के लिए पूरा जो डायग्राम बना के आपको समझा दिया, पूरा क्लियर हो गया ना। इसी टाइप का अच्छी अच्छी वीडियो देखेंगे मेरा चैनल में, आपको अच्छी अच्छी नॉलेज मिलेगा। अभी वो पैनल को मैं रेडी करके आपको वीडियो दिखाऊंगा। ठीक है, लाइन में रहिए मेरे साथ।
दोस्तों जो सोनी का मैं बोल रहा था, इसमें देखिए पैनल आईडी लगा दिया है, इसको देखिए सोनी लोगो आ गया। तो वेट कीजिए, रात में अकेले बना रहा हूँ। अभी देखिए पूरा ओके हो गया दोस्तों, बिल्कुल ओके हो गया। मैं अकेले एक हाथ से बना रहा हूँ, डिस्टर्बेंस हो रहा है पूरा। देखिए पूरा ओके हो गया। और देखिए मैंने क्या किया है, देख लीजिए, ये जो बोल रहे थे ये पैनल में देखिए, और जो पैनल आईडी है इसमें देखिए मैंने क्या किया है, ये जो कलर पीसीबी को यहाँ पर चिपका दिया, क्योंकि ये जो छोटा इतना छोटा इप्रम है, देख लीजिए ये जो इप्रम है ना, इतना छोटा इप्रम है, इसको उठा के सोल्डिंग करके नहीं लगा सकते, ठीक है। इतना छोटा देखिए जो इप्रम है, मैं स्विच ऑफ करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ये जो इप्रम है, ये वाला इप्रम देखिए क्लियर दिखाता हूँ, ये इतना छोटा, इसमें कनेक्शन करके वायर कनेक्शन नहीं कर पाएंगे, इसलिए देखिए यहाँ पर S C L H D लिखा है इस साइड में, जंपर वायर थ्रू यहाँ पर देखिए मैं S C L H D connection कर दिया, यहाँ पर दिखाता हूँ, देखिए यहाँ पर S C L H D लगा दिया और थ्री पॉइंट थ्री यहाँ से देखिए इसी कॉल पर थ्री पॉइंट थ्री, यहाँ पर थ्री पॉइंट थ्री लगा दिया और यहाँ पर S C L H D लगा दिया, यहाँ पर दो जंपर वायर देखिए S C L H D लगा दिया और यहाँ से ग्राउंड ले गया। इस कलर को यहाँ पर चिपका दूंगा इसी साइड में, और साइड में अपना ओके हो गया दोस्तों। इसी टाइप का अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए मेरा यूट्यूब चैनल में जुड़े रहिए, आपको अच्छी अच्छी नॉलेज मिलेगा, ठीक है। Thank you.